जबलपर में भाजपा निताओं ने पुलिस के सामने ही वकील और उसके साथियों के साथ जम कर मारपीट की घटना उम्ती थाना के अंबेट कर चौक के पास की बताई जा रही है मारपीट का वीडियो भी सामने आया है बताया जा रहा है कि दोनों पक्षों के बीच विवाद हो रहा था जिसकी सूचना मिलते ही ओम्ती थाना पुलिस मौके पर पहुची पुलिस के सामने ही बाज़पा नेता वकील के सांथ मार पीट करते रहे पुलिस ने विवाद होता देख वकील और उसके सांथियों को गाड़ी में बिठा लिया और उसके बावजूद भी बाज़पा नेता और उसके सांथियों ने उसे बाहर निकाला और मार पीच की पुलिस टीम में लगभग 6-7 जवान थे जो कि दोनों ही पक्षों को अलग-अलग करवा रही थे पुलिस ने आशुतोष उनके साथियों को पकड़ कर अपनी गारी में बेठा लिया इसी बीच भाजपा नेताओं के साथियों ने गारी में बैठे वकील आशुतोष को जबरन हाथ खीच कर बाहर निकाला और उसके साथ जमकर मारपीट की पुलिस बीच बचाव कर रही थी लेकिन जिस तरह से भाजपा नेता मारपीट कर रहे थे उनके सामने पुलिस भी बेवस नजर आई ओमती थाना प्रभारी वीरेंद्र सिंग पवार ने बताया कि दो पक्षों के बीच विवाद हुआ था पुलिस ने दोनों ही पक्षों के खिलाप मामला दर्ज किया है जबलपुर से वाजित खान की रिपोर्ट कि संक्या ज्यादा थी थाने से हमने सब्सक्राइब कर दोविदी साब और पहुंचा है कुछ लगों जो वहां पर मौकर में लिए उनको लिए कि ठाने आये थी दौनों पक्षोंद्वारा बताया गया कि इनका आप सी विवाद कोछ साइट से खड़े दोके पर साफ करने क अच्छीन की तरफ से काउंट और या फाई यार भी है तो यह समामली को बबेचना कर रहा हैं